Hello friends, welcome to our channel Art Mantra. Art Mantra channel में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। तो पिछले वीडियो में हमने सीखे थे कि एक हथेली कैसे बनाया जाता है। जो लोग नए हैं, पहली बार देख रहे हैं, उनको रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियोस को, ये जो free online drawing course का वीडियो सीरीज़ है उसे, उसमें करीब हम सेवेंटी ज़्यादा होगा, मेरे को याद नहीं आ रहा है, उससे ज़्यादा वीडियो बन चुका है। वो पहला नंबर वीडियो से लेके अभी तक जितने भी बने हैं, एक का बाद एक देखे, हड़बड़ी ना करे और आराम से एक एक करके देखे, सुने, समझे और काफ़ी प्रैक्टिस करें। तो हम शुरू करते हैं जहाँ से छोड़े थे उसका आगे। हमने पिछले वीडियो में देखे थे कि ये हाथ को कैसे मैंने बताया देख के और इसका प्रोपोर्शन निकाल के कि किस तरह से ड्राइंग होता है। जो लोग इसको ढंग से देखे होंगे या ढंग से सुने होंगे मेरे बात को, उनको पता होगा कि इसका प्रोपोर्शन मैंने क्या बताया था। ये स्क्वायर से थोड़ी लंबी है और ये यहाँ तक पहुँचता है। इसको अगर हम मेजरमेंट करते हैं यहाँ तक पहुँचता है और थोड़ी बड़ी है यहाँ तक। तो अभी हम उसको याद करके बिना हाथ को देखे हम अगर ड्राइंग करें तो ये ड्राइंग इस तरह से होगा। मैंने बताया था कि ये एक स्क्वायर, स्क्वायर यहाँ तक होता है, आपको पता ही होगा स्क्वायर कैसा होता है। हम थोड़ा सा बड़ा किए, थोड़ा सा बड़ा मतलब अगर हम ऐसा मान के चले कि चार भाग, स्क्वायर को अगर चार भाग करते हैं एक स्क्वायर बन गया, इसको अगर चार भाग करते हैं तो इतना और नीचे ले लिए तो ये यहाँ तक बन गया। और हमें ये स्क्वायर को ऊपर रिपीट करना है, यहाँ तक रिपीट ना करके यहाँ तक अगर आप अंदाजे से भी कर लेते हैं तो भी चलेगा। और ये मैं यूँ किया, एक स्क्वायर और बना दिया, this square is equal to this, ये इसका साथ और एक चौथाई अंदाजन ऐसे इतना नीचे ले लिया। तो ये वाली भाग जो है ये यहाँ का बन गया, ये वाली भाग जो है ये यहाँ का बन गया। अभी मैंने बताया था आपको, याद ही होगा आपको कि ये थोड़ी अंदर जाती है तो हम जानबूझ के थोड़ा सा अंदर ले लिए, ये भी अंदर जाती है, मतलब ये सीधी लाइन में नहीं है, ये सीधी लाइन में नहीं है अगर, तो इतना हम अंदर ले लेंगे इसको। और ये पार्ट, ये जो भाग है यहाँ से ये वाली भाग है, थोड़ा सा उठाएंगे हम, यहाँ लाके मर्ज कर देंगे। तो जानबूझकर हम थोड़ा सा उठाएंगे और यहाँ मर्ज कर देंगे। इतना तक हम समझ गए। और ये वाली भाग जो है, ये उंगली मैंने बोला था, ये, ये जो है ये इस तरह से और ये इस तरह से, तो ये वाली उंगली और ये उंगली करीब करीब बराबर है। अगर ये यहाँ बनती है तो ये यहाँ बनेगी और ये उंगली इतनी बड़ी रहेगी। अभी टाइम आ गया, इसको हम डिवाइड करें। बड़ी छोटी उंगली एक का हिसाब से ये पतली वाली है और ये मोटी बीच वाली, और ये हो गया। अभी इसको हम सीधा सीधा लाइन खींच लेते हैं इसका। फिर इसको ये छोटी वाली उंगली यूं बना दिए, बड़ी वाली उंगली यूं बना दिए। अभी देखिए फ़र्क अगर ज़्यादा है तो इसको आप नीचे रखिए और इसको सेम लेवल पे या उसका छोटा बड़ा हो सकता है क्योंकि लोगों का उंगलियां अलग-अलग होती है। और ये इस लाइन पे अब ये बन गई। और थंब को मैंने बोला था आपको कि इतना छोड़ दीजिए और यहाँ से ये इस तरह से इसका आधा जो आया ये इस तरह से ये, ये बिल्कुल कर्व और ये, ये हो गया। तो अभी ये वाली भाग जो है ये थोड़ी हमें यहाँ लाके मिलाना है क्योंकि ये थोड़ी चौड़ी है। अब ये पाम बन चुका है। अब रहा बात इसको अगर गांठ बनाना है तो इसमें दो, दो लाइंस बीच में है, आप इसको दो लाइंस ऐसे यूं लगा सकते हो और ये लाइंस का ऊपर ही थोड़ी सी गांठ बनती है, ये, ये इसका ऊपर, तो हम इसको यूं बना सकते हैं। और ये यहाँ सेम है और ये यूं आया, ये जुड़ा हुआ है तो नहीं दिख सकता है। और इस साइड में हम कर सकते हैं इसको, इसमें एक दो लाइन दे दिए, यहाँ ले आए और यहाँ। तो इसको अगर हम मिटाएं, रफ लाइंस में रख रहा हूँ ताकि आपको पता चले, और इसको हम थोड़ा थोड़ा डार्क कर लेते हैं। ये लाइन जो है यूं यूं जाता है और ये मीटिंग पॉइंट है, ये जहाँ आपके उंगलियां जुड़ती है। और यहाँ हालांकि इस तरफ से पीछे वाले हाथ हमने नहीं बनाया है, ये यहाँ से नाखून आप यहाँ बना सकते हो। तो अभी यहाँ ये, तो ये मैंने आपको बिना हाथ को देख के ड्रॉ किया, तो आप इसको इस तरह से ड्रॉ कर सकते हो। कोई भी हाथ आप आराम से खुली हाथ ड्रॉ कर सकते हैं। जैसे ये स्क्वायर हुआ और यहाँ मैं, मैं अभी फटाफट बिना खाली मैं उसको याद कर रहा हूँ और ड्राइंग करना है, मुझे सिर्फ याद करके ड्राइंग करना है। मैंने जो जो सीखा है, ये थोड़ा तो लंबी है, ये गोल है। देखिए मैं वही फॉर्मूला अप्लाई कर रहा हूँ, ये आधा है, ये स्क्वायर है, ये स्क्वायर है, ये आधा है, और यहाँ से मैं ठीक है, अभी एक पतली वाली, दो, तीन और चार। इसको पतला रखिए, इसको सीधा कीजिए, इसको सीधा कीजिए, इसको छोटा कीजिए, इसको बड़ा कीजिए, इसको सेम वही साइज कीजिए, इसको और छोटा कर लीजिए। अभी ये बन गई आपके उंगली और ये आ गया इधर, यह थोड़ा सा डिप्रेशन है, दबा हुआ है, और ये हो गया आपके एक हाथ का उंगली। हाथ का उंगली लंबा करना चाहते हो, इसको और थोड़ा सा नीचे ले आइए, ये लंबी हो जाएगी। यहाँ कर लीजिए। अगर आपको लगता है कि ड्राइंग में कुछ प्रॉब्लम आई, या ऊपर तरफ से हम लंबा कर सकते हैं या इसको डाउन करके लंबा कर सकते हैं। ये जो एग्जाम्पल था ये मेरा हाथ का था, आप अपना हाथ का हिसाब से भी ड्रॉ कर सकते हैं, क्योंकि हथेली सबका अलग-अलग होती है। ये किसी का छोटा हो सकता है, किसी का उंगली लंबा हो सकता है। लंबा करने का क्या तरीका था, सिर्फ यहाँ बढ़ा दें, यहाँ जितना बढ़ा है उतना इसको बढ़ा दें, और सेम मतलब अगर इतना बढ़ा रहा हूँ तो इसको इतना ही हम बड़ा करते जाएंगे तो अपने आप हो जाएगा। और ड्राइंग को हल्के लाइन में कीजिए ताकि मिटाने में आपको कोई तकलीफ ना हो, ना जो ड्रॉ, ड्रॉ किए हो पहले वाले लाइन जो है वो मिट जाए और आपका फाइनल लाइन क्लियर नज़र आए। तो ये हो गया आपका हथेली का ड्राइंग। हम इसका जो अलग-अलग पोजीशंस होते हैं, जो अलग-अलग जो पोस्चर्स होते हैं, उसका बारे में हम बाद में स्टडी करेंगे। स्टडी का मतलब होता है कि आपका आंखों का सामने कोई चीज़ को रख के देख के करना। अगर आप रियली देख के करते हो ना, तब आपसे गलती आगे नहीं होगी, क्योंकि आपने इसका बारे में समझे हो और उसको जाने हो। और इसका बाद मैंने बताऊंगा कि बंद हथेली कैसे दिखता है, इस तरह से कैसे दिखता है। हम देखिए, ड्राइंग इतना आसान भी नहीं है कि और डिफ़िकल्ट भी नहीं है, ना आसान है ना डिफ़िकल्ट है। अगर आप आसान मान के चलोगे तो आसान है, डिफ़िकल्ट मान के चलोगे तो डिफ़िकल्ट है। लेकिन डिफ़िकल्ट किसको होता है? जो लोग यूं ही ड्राइंग करने निकल पड़ते हैं बिना समझे। वो लोग बस यहाँ तक सीमित रह जाएं कि कुछ ड्राइंग्स करेंगे और या तो फिर कॉपी कर लेंगे किससे, और बार बार कॉपी करते रहेंगे, क्योंकि अपना मन से वो कुछ ड्रॉ नहीं कर पाएंगे। अगर कहीं कंपटीशन में गए, ड्राइंग कंपटीशन में, या कुछ क्रिएटिव ड्राइंग करना है तो उनको आएगी नहीं, क्योंकि उनको फंडामेंटल्स पता नहीं है कि ड्राइंग क्या होती है। ह्यूमन फिगर काफ़ी डिफिकल्ट होता है। इसके बाद एनिमल्स है, उस पर भी हम जाएंगे और धीरे धीरे चलेंगे। आपको पेशेंस रखना है, हमारे साथ जुड़े रहना है और चैनल को सब्सक्राइब तो करना ही है।
लाइक कीजिए, डाउट है तो कमेंट्स ज़रूर कीजिएगा। मैं कोशिश करूँगा आपके डाउट्स को, जो कुछ भी हो, डाउट्स कितने होते हैं, ज़्यादा तो होते नहीं हैं, बस एक एक जो भी आप देख रहे हो वीडियो उसी पे अगर कोई डाउट है तो उसी वीडियो पे आप कमेंट कीजिए, लिखिए मुझे, और मैं ज़रूर उसका जवाब आपको दूंगा। कोशिश करूंगा कि हर एक का जवाब जो है आपको दूं। ये वाली पार्ट जो है ये थोड़ा सा और मॉडिफाई हो सकता है, मैंने इसको हड़बड़ी में बोला बताया है। ये इसको आपको याद रखना है कि कर्व किस तरह जाती है, ये भी अलग अलग होती है। ऐसा नहीं है कि ये मेरा हाथ ऐसा है तो सबका ऐसा ही होगा और किसी का और किसी तरह से हो सकता है। तो ये मैंने एग्जाम्पल जो दिया है ये मेरा हाथ का दिया है, हाथ अलग हो सकते हैं लेकिन एवरेज जो होता है, एवरेज करीब करीब एक जैसा रहता है। तो इसलिए हम एवरेज को फॉलो करेंगे। और जब ड्राइंग करते हैं हम किसी का पर्टिकुलर हाथ का ड्राइंग नहीं करते, एक एवरेज हैंड का ड्राइंग करते हैं। तो आप ज़रूर इसको देखिए ढंग से, समझना ज़रूरी है। बार बार कह रहा हूँ, लोग कहते हैं कि उनसे होता नहीं है या कितना टाइम लगेगा। टाइम डिपेंड करता है कि आपका इंटरेस्ट पे और, और आपका प्रैक्टिस पे। आपका इंटरेस्ट कितना है, आप कितना ध्यान से देखते हो, कितना ध्यान से सुनते हो। तो ये सवाल का जवाब तो आपको मिल गया होगा कि कितना टाइम लगेगा, ये आप पे है। और उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा और मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you for watching.